हे गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक ठाक होंगे, अच्छे होंगे। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता होगा कि अभी बच्चों का समर वेकेशन चल रहा है और वो ख़त्म होने ही आया है, क्योंकि सितंबर से स्टार्ट हो रही है स्कूल। तो गाइज़, हमारे यहाँ पे नज़दीकी स्कूल है, वहाँ पे एक इवेंट होने जा रहा है जहाँ पे 1500 से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करने वाले हैं, क्योंकि वहाँ देने वाले हैं स्कूल के रिलेटेड सारी आइटम फ्री में, यानी कि बैकपैक हो गया, स्टेशनरी आइटम्स हो गई, वो सारी फ्री में मिलने वाली है। तो मैं लास्ट टाइम गया था तो तब वन थाउजेंड या उससे भी ज़्यादा लोग वहाँ पे आए थे और सबने वहाँ पे बहुत एंजॉय किया था। तो आज मैं आपको इन्फॉर्म करने आया हूँ कि इस तरह की इवेंट सैटरडे 17 अगस्त को होने वाली है। सारी डिटेल, एड्रेस कहाँ पे होने वाली है, सारा कुछ मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और एक मेरे पास है जिसका स्क्रीनशॉट मैं आपको दे दूंगा। तो ये इवेंट का नाम है back to school event. और गाइस, जो लोग Surrey एरिया में रह रहे हैं और जिसके उसके आसपास कोई रह रहा है तो उससे रिक्वेस्ट है कि वो ज़रूर अपने किड को लेके आए, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है बच्चे के लिए, क्योंकि वहाँ पे उसको बैकपैक वगैरह मिलेगा, फ्री का कुछ आइटम मिलने वाली है, वहाँ गेम होने वाली है, इवेंट होने वाली है, तो बच्चों को बहुत मज़ा आएगी, वो, वो ये इवेंट को एंजॉय करेंगे। वहाँ पे गेम वगैरह होगी जो बच्चे खेलेंगे और उसमें से उनको प्राइज़ भी जीतेंगे, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि जो जीतेगा उसे प्राइज़ मिलेंगे, जस्ट आप पार्टिसिपेट करोगे फिर भी आपको बहुत सारे प्राइज़ मिलेंगे। तो हमने लास्ट टाइम बहुत एंजॉय किया था, इस बार भी हम बहुत एंजॉय करने वाले हैं गाइस, जिसका व्लॉग मैं बनाने वाला हूं और अपलोड भी करने वाला हूं। बट गाइस, मैं आपको ये बताने आया हूं कि अगर आप भी नज़दीक कहीं रह रहे हो Surrey एरिया के तो ज़रूर से आना। और गाइज, अब बात करते हैं ये इवेंट की, तो ये इवेंट होने वाली है सैटरडे को 17 अगस्त को, और ये होने वाली है टेन ए एम से लेके टू पी एम, ठीक है। तो वहाँ पे क्या-क्या होने वाला है, तो फ्री पॉपअप का क्लोथिंग शॉप है वहाँ पे, जहाँ पे आप कुछ फ्री में क्लोथ वगैरह मिलेंगे, लंच स्नैक्स भी है, manicure for moms and fun kids activities. तो किड्स के लिए कुछ एक्टिविटीज़ वहाँ पे होती है, तो बहुत मज़ा आता है। हमने लास्ट ईयर बहुत एंजॉय किया था। तो आज मैं आपके साथ यही शेयर करने आया हूँ कि इस तरह की इवेंट यहाँ पे होती रहती है, तो आप आना चाहो तो आ जाना और जितना हो सके उतना जल्दी आने का ट्राई करना। 10 बजे स्टार्ट हो जाएगा 17 अगस्त को मॉर्निंग के। बट गाइस, आप जितना हो सके उतना जल्दी आने का ट्राई करना, क्योंकि यहाँ पे बहुत लोग आते हैं। इस इवेंट में 1500 बैग्स फ्री में देने वाले हैं, ठीक है। तो इतने लोग तो आने वाले हैं, मगर उससे मान लो 500 600 और लोग होंगे, तो मैं मानता हूँ वहाँ तक इस तरह की इवेंट में 2000 से लेके 2500 तक पब्लिक आती है और बहुत बड़ी इवेंट होती है, बहुत मज़ा आती है गाइस। तो आपसे भी रिक्वेस्ट है, जो आप आने वाले हो तो ज़रूर से आइए, नज़दीक रहते हो तो ज़रूर से आइए और आने वाले हो तो जल्दी से आना गाइस। हम लोग तो बहुत जल्दी जाने वाले हैं क्योंकि लाइन बहुत बड़ी होगी, बहुत लोग होंगे तो नंबर आना भी मुश्किल है। और अगर आप आ, लाइन में बहुत पीछे रहोगे तो आगे की सारी जो एक्टिविटीज़ है वो भी मिस कर दोगे, तो जितना हो सके उतना जल्दी आने का ट्राई करना, ठीक है दोस्तों। और बाकी रही बात व्लॉग बनाने की, तो मैं इसका पूरा व्लॉग बनाने वाला हूँ, क्या कुछ किया हमने वो सब मैं अपलोड करूँगा, मगर उसको अपलोड करने में दो तीन दिन और लग जाएंगे सैटरडे के बाद, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि अभी मुझे जाना है डॉलर ट्री और आपको उस व्लॉग को भी मुझे पोस्ट करना है कि वहाँ पे किस तरह की चीज़ें होती है, क्योंकि गाइज़ मैंने बहुत सारी गलतियाँ की थी जब हम लोग भी यहाँ कनाडा आए थे तो कुछ ऐसी चीज़ें लेके आए थे जो चीज़ें यहाँ बहुत ही सस्ते में मिल रही थी, फिर भी हमने वेट इंडिया से बढ़ा के आए थे। तो मैं इस व्लॉग को आपके लिए ही पोस्ट करने वाला हूँ कि अगर आप कनाडा आ रहे हो तो ये चीज़ें ना लेके आए, और दिखा दूंगा कि क्या-क्या चीज़ ऐसी है जो वन डॉलर के स्टोर में ही मिल जाएगी, ठीक है। तो आपको इंडिया से उठा के लाने की यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसी चीज़ लाओ जिसकी रियल में यहाँ पे ज़रूरत है और वो चीज़ें यहाँ पे बहुत महंगी मिलती है, तो ऐसी चीज़ें आप इंडिया से लेके आओ, ठीक है। तो मैंने भी कुछ गलतियाँ करी थी, तो आप वो गलतियाँ ना करो, इसलिए मैं अभी जा रहा हूँ एक व्लॉग बनाने के लिए डॉलर ट्री में। मुझे भी कुछ परचेस करना है, कुछ खरीदना है, सामान कुछ ख़त्म हो चुका है घर में से, तो मैं भी अभी जा रहा हूँ डॉलर ट्री। और डॉलर ट्री ये कनाडा का सबसे, यानी कि ब्रिटिश कोलंबिया का सबसे सस्ता स्टोर है, जहाँ पे एक या डेढ़ डॉलर में आप बहुत अच्छी अच्छी चीज़ वहाँ से ले सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो पूरा व्लॉग ज़रूर से देखना, शायद संडे मॉर्निंग में अपलोड कर दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही नई mostimportant information के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।